प्रकृति का चक्कर चलता रहता है। अगर कोई छोटा सा छोटा जीव आप लीजिए, चींटी को लीजिए, चींटी से लेकर के बड़े से बड़ा ब्रह्मांड के जो जीव हैं, बड़े से बड़े विष्णु जी तक लीजिए, शिव तक लीजिए, उनके अधीन पूरे के पूरे ब्रह्मांड हैं। लेकिन है तो वो भी जीव भाव में ही, शिव भाव में ही है। जीवन मुक्त कहाँ हुए, फिर जन्म आ रहा है। वो लोग इसी प्रकार से उठते हैं, जैसे छोटे से बड़े, बड़े से बड़े, बड़े से बड़े, ये प्रकृति का नियम है। जीव चढ़ाई करता चला जाता है, उठता चला जाता है, आगे बढ़ता चला जाता है। ब्रह्मा विष्णु महेश की योनियां भी धारण कर लेता है, उतनी ऊंची भी चढ़ाई हो जाती है, लेकिन जीव जीवन मुक्त नहीं होता। जीवन मुक्त होना इतना आसान काम नहीं है। बस बोलना आसान है कि मुझे ब्रह्म का ज्ञान हो गया। जब आप ब्रह्म के विषय में पूछोगे, ब्रह्म का तो पता भी नहीं होगा ब्रह्म क्या है। और ब्रह्म परब्रह्म का जब तब जिक्र होगा, तब तो सारा सिस्टम ही बदल जाएगा, खेल ही बदल जाएगा। कैसे होगा, क्या होगा, जवाब नहीं होगा। भागने लगेंगे सवालों से। जो सवाल करोगे उसका जवाब नहीं आएगा। जवाब आएगा तो क्रोध होगा, क्रोध होगा तो आपको मौन करा दिया जाएगा, इतना ही होगा। लेकिन जो सार शब्द है, सार तत्व है, परम तत्व है, परमात्म तत्व है, उसका ज्ञान होना इस संसार में असंभव तो नहीं है, लेकिन असंभव से कम भी नहीं है। जब तक सब कुछ मिट न जाए, आशा न मिट जाए, तृष्णा न मिट जाए, यहाँ तक कि शब्द भी सूरत में समा जाता है। शब्द, सूरत और जीव, इन तीनों का खेल होता है। ये आपस में खेलते रहते हैं, चलते रहते हैं। कभी कोई ऊपर चला जाता है, कभी कोई ऊपर चला जाता है, लेकिन जब तक इनका तालमेल नहीं होता, जब तक सूरत उठती नहीं, जब तक शब्द का सहारा मिलता नहीं, जब तक चढ़ाई होती नहीं, जब तक मार्ग नहीं मिलता, ध्यान कैसे किया जाए, कौन सा ऐसा नाम है। बहुत लोग हैं कान के अंदर फूंक मार देते हैं कि ये नाम है। कुछ लोग ये बोल देते हैं कि वो तो ऐ शब्द है, गला खोल के आ बोल दिया, ई का कुछ भी बोल देते हैं। उन्हें नाम का एहसास नहीं, नाम क्या तत्व है, सार तत्व क्या है। कुछ लोग ये बोलते हैं ये तो विदेही है, विदेही नाम है, भजन भी बाहर से होता है। अरे वो ध्यान किस चीज़ का करवाते हैं, आप देखो गहराई में जा करके, उन्हें यही नहीं पता ध्यान कैसे किया जाता है, कैसे करना है, कैसे सिमरन होगा, कैसे आगे बढ़ा जाएगा, कैसे ध्यान लगेगा।
मालूम ही नहीं होता। बस भटक जाते हैं भ्रम में, भूल में, अज्ञान में, अज्ञानतावश इंद्रियों में, और इंद्रियों का ही ध्यान करते करते शरीर में फंस जाते हैं। कोई एक चक्कर का ध्यान करता है, कोई दो चक्कर का ध्यान करता है। कुछ गुरु ऐसे भी देखे मैंने, मिले मुझसे कि महाराज जी जो आप ये बताइए सार शब्द क्या होता है। मैंने कहा पहले आप बताइए, आपने तो लाखों शिष्यों को बना लिया, लाखों लोग जोड़ लिए अपने साथ, लेकिन आप बताइए सार शब्द क्या होता है। उन्होंने कहा जो हृदय की ये धड़कन होती है ना, धक धक सुनाई देती है, इसको सार शब्द बोलते हैं। मैंने कहा बेवकूफ़ मत बनाइए लोगों को, आपको तो सार शब्द का एहसास ही नहीं है। ये सार शब्द नहीं है, ये ज्ञान शब्द नहीं है, ये वहाँ लेके जाने वाला शब्द नहीं है, ये वहाँ मंजिल पर आपको लेके नहीं जाएगा, ये वो तत्व नहीं है। कहा फिर हमें भी ज्ञान कराइए। सोचो ऐसे गुरुओं की क्या हालत होगी। ये तो गुरुओं की हालत है, शिष्यों की क्या हालत होगी। बस ये है, एक के पीछे एक दौड़ रहा है, रीति रिवाज चल रहे हैं, सब कुछ भागम भाग मची हुई है, इधर से उधर डोल रहे हैं, भीड़ बढ़ाने के लिए भगदड़ मची हुई है। न शब्द का पता, न ज्ञान का पता, न ब्रह्म का पता, न धर्म का पता, न मर्म का पता, न वेद का पता, न ज्ञान का पता, सुमरण ही नहीं। लेकिन जब आप लोग ध्यान करोगे, सुमरण करोगे, उसका नाम रटने की कोशिश करोगे, उसके नाम के ऊपर चलने का प्रयास होगा, उसकी तरफ बढ़ने की कोशिश होगी और ध्यान होने लगेगा, मन रुकने लगेगा, हृदय के अंदर उसकी तस्वीर प्रकट होने लगेगी और जो सुरत है वो उठने लगेगी, सब कुछ इकट्ठा हो करके ऊपर चढ़ाई होने लगेगी, तभी आप आगे बढ़ने की सोच सकोगे, तभी आप आगे बढ़ पाओगे, नहीं तो आप आगे नहीं बढ़ पाओगे। बस भागते रहोगे, दौड़ते रहोगे। जिस प्रकार से एक ऊपर रस्सा बांध दिया जाए सौ दो सौ फुट का और उसके ऊपर कहा जाए कि आप चढ़ो, कितना समय लगेगा, आप चढ़ोगे फिर गिरोगे, फिर चढ़ोगे फिर गिरोगे। कुछ लोग ऐसे जिनसे नहीं चढ़ा जाएगा, कुछ लोग ऐसे हैं देखते ही मना कर देंगे मैं नहीं चढ़ पाऊंगा। कुछ लोग ऐसे हैं जो प्रयास करेंगे, दो चार बार चढ़ेंगे फिर रुक जाएंगे। कुछ लोग ऐसे हैं जो बीच में रुकेंगे। कुछ लोग ऐसे हैं दो फुट ऊपर गए तीन फुट नीचे आ गए। कुछ लोग ऐसे हैं जो बीच में रुक जाएंगे। वही हालात सब भक्तों की हो गई है। मंजिल दूर है, रास्ता दूर है, मेहनत ज़्यादा है, समय कम है, उम्र कम है, भाव कमज़ोर है, विवेक कमज़ोर है, ध्यान नहीं जम पाता, एकाग्र नहीं हो पाते, चढ़ाई नहीं कर पाते, लक्ष्य का पता नहीं चलता, एकाग्रता नहीं हो पाती, मन भटक जाता है, इंद्रियां कमज़ोर पड़ने लगती हैं, आत्मा साथ नहीं दे पाती। और धीरे धीरे जो उम्र का पड़ाव जब आगे बढ़ने लगता है, ये लगने लगता है कि नहीं, मैं नहीं कर पाऊँगा, मैं तो पीछे रह जाऊंगा, मेरे से नहीं हो पाएगा, मैं इतना जल्दी कैसे कर पाऊंगा, समय नज़दीक है, उम्र नज़दीक है, अब नहीं हो पाएगा, इतना दूर लक्ष्य है। जब आप एक हज़ार फुट के रस्से के ऊपर चढ़ना मुश्किल होता है और वो तो पकड़ करके चढ़ना है, तो वो लाखों करोड़ों कोस योजन, और वो भी बिना रस्से के, केवल मात्र ध्यान की डोरी से, चढ़ाई की डोरी से, नाम की डोरी से, और उस नाम से जो आप लोगों के पास नहीं है, कैसे नाम मिलेगा, कैसे पता चलेगा, कैसे चढ़ोगे, किस प्रकार से वहाँ पहुँचोगे, कैसे रास्ता होगा, ये सोच करके लोग हौसला तोड़ देते हैं, रुक जाते हैं कि बस इतना ही काफ़ी है, आगे नहीं। लेकिन वहाँ से तो शुरुआत होगी। जब हम शुरू ही नहीं करेंगे चलना, पहुँचेंगे कैसे? नहीं पहुँच पाएंगे। अगर हमने मन ही नहीं बनाया, संकल्प ही नहीं बनाया चढ़ाई करने का, तब तक कैसे चढ़ा जाएगा? और बिना संकल्प के वहाँ पहुँचना नामुमकिन है, क्योंकि विषय तो सोचना पड़ेगा, हमें क्या करना है, कहाँ जाना है।